नमस्कार दोस्तों, कथा कहानी के इस चैनल KATHA MANTHAN में मैं सुनीता आप सबका स्वागत करती हूँ। आज की कहानी है MRITAK BHOJ, लेखक मुंशी प्रेमचंद। सेठ रामनाथ ने रोगशैया पर पड़े पड़े निराशापूर्ण दृष्टि से अपनी स्त्री सुशीला की ओर देखकर कहा, मैं बड़ा अभागा हूँ शीला, मेरे साथ तुम्हें सदैव ही दुख भोगना पड़ा। जब घर में कुछ ना था तो रात दिन गृहस्थी के धंधों और बच्चों के लिए मरती थी, और कुछ संभला तो और तुम्हारे आराम करने के दिन आए तो यूँ छोड़े चला जा रहा हूँ। आज तक मुझे आशा थी, पर आज यह आशा टूट गई। देखो शीला, रो मत, संसार में सभी मरते हैं, कोई दो साल आगे कोई पीछे, पर गृहस्थी का भार अब तुम्हारे ऊपर छोड़ के जा रहा हूँ। रुपए मैंने नहीं छोड़े, लेकिन जो कुछ है उससे तुम्हारा जीवन किसी तरह कट जाएगा। यह राजा क्यों रो रहा है? सुशीला ने आंसू पोंछकर कहा, जिद्दी हो गया है और क्या, सवेरे से रट लगाए है मोटर लूंगा, पूरे पाँच रुपए की है। सेठ जी को इधर कुछ दिनों से बालकों पर बहुत स्नेह हो गया था। बोले तो मंगवा दो ना, बेचारा कब से रो रहा है, क्या क्या अरमान दिल में थे, सब धूल में मिल गए। रानी के लिए विलायती गुड़िया भी मंगा दो, दूसरों के खिलौने देखकर तरसती रहती है। जिस धन को प्राणों से भी प्रिय समझा वह अंत को डॉक्टरों ने खाया। बच्चे मुझे क्या याद करेंगे कि बाप था, अभागे बाप ने तो धन को लड़के लड़की से प्रिय समझा, कभी पैसे की चीज भी लाकर नहीं दी। सुशीला ने राजा को बुलाया और उसे छाती से लगाकर रोने लगी। वह मातृ स्नेह जो पति की कृपणता से भीतर ही भीतर तड़प कर रह जाता था, इस समय जैसे खौल उठा। लेकिन मोटर के लिए रुपए ना थे। सेठ जी ने पूछा, मोटर लोगे बेटा? अपनी अम्मा से रुपए लेकर भैया के साथ चले जाओ, खूब अच्छी मोटर लाना। राजा ने माता के आंसू और पिता का यह स्नेह देखा तो उसका बालहट जैसे पिघल गया। बोला, अभी नहीं लूँगा। सेठ जी ने पूछा, क्यों? जब आप अच्छे हो जाएंगे तब लूँगा। सेठ जी फूट फूट कर रोने लगे। तीसरे दिन सेठ रामनाथ का देहांत हो गया। धनी के जीने से दुख बहुतों को होता है और सुख थोड़ों को। उनके मरने से दुख थोड़ों को होता है, सुख बहुतों को। महाब्राह्मणों की मंडली अलग सुखी, पंडित जी अलग खुश और शायद बिरादरी के लोग भी प्रसन्न थे, इसलिए कि एक बराबर का आदमी कम हुआ, दिल से एक कांटा दूर हुआ। और पट्टीदारों का तो पूछना ही क्या, अब वह पुरानी कसर निकालेंगे। हृदय को शीतल करने का ऐसा अवसर बहुत दिनों बाद मिला है। आज पांचवा दिन है, वह विशाल भवन सूना पड़ा है, लड़के ना रोते ना हंसते, मन मारे माँ के पास बैठे और विधवा भविष्य की अपार चिंताओं के भार से दबी हुई निर्जीव सी पड़ी है। घर में जो रुपए बच रहे थे वे दाह क्रिया की भेंट हो गए। अभी सारे संस्कार बाकी पड़े हैं, भगवान कैसे बेड़ा पार लगाएगा।
किसी ने द्वार पर आकर आवाज़ दी। मेहरा ने आकर सेठ धनीराम के आने की सूचना दी। दोनों बालक बाहर दौड़े। सुशीला का मन भी एक क्षण के लिए हरा हो गया। सेठ धनीराम बिरादरी के सरपंच थे। अबला का शुद्ध हृदय सेठ जी की इस कृपा से पुलकित हो उठा। आखिर बिरादरी के मुखिया हैं। ये लोग अनाथों की खोज खबर ना लेंगे तो कौन लेगा? यह सोचती हुई वह सुशीला घूंघट निकाले बरौठे में आकर खड़ी हो गई और देखा तो कई सज्जन धनीराम जी के साथ खड़े हुए थे। धनीराम बोले, बहू जी, भाई रामनाथ की अकाल मृत्यु से हम लोगों को बहुत दुख हुआ है। हमारा दिल ही जानता है अभी उनकी उम्र ही क्या थी, लेकिन भगवान की जो इच्छा, काम तो करना ही पड़ेगा। काम ऐसा करना चाहिए कि घर की आबरू भी बनी रहे और भाई जी की आत्मा भी संतुष्ट रहे। कुबेर दास ने सुशीला की को कनखियों से देखते हुए कहा, मर्यादा बड़ी चीज है, उसकी रक्षा करना हमारा धर्म है धर्म है, लेकिन कमली के बाहर पाँव निकालना भी तो उचित नहीं है। कितने रुपए हैं बहू तेरे पास? घर में रुपए कहाँ हैं सेठ जी, जो थोड़े बहुत थे सब बीमारी में उठ गए। यह तो नई समस्या हुई। ऐसी दशा में हमें क्या करना चाहिए कुबेरदास जी? धनीराम ने पूछा। जैसे हो भोज तो करना ही पड़ेगा, कुबेरदास ने बोला। हाँ, हम अपनी सामर्थ्य देखकर काम करेंगे। मैं कर्ज लेने को ना कहूँगा। घर में जितने रुपए का प्रबंध हो सके हमें उसी में ही करते हुए कुछ कसर ना छोड़नी चाहिए। मृत जीव के साथ तो हमारा भी कुछ कर्तव्य था, वह तो फिर कभी ना आएगा। इसके लिए सदैव नाता टूट रहा है, इसलिए सब कुछ हैसियत के मुताबिक होना चाहिए। ब्राह्मणों को भोज देना ही पड़ेगा, मर्यादा का निर्वाह करना ही पड़ेगा। तो क्या करें, तुम्हारे पास कुछ भी नहीं बहू जी, दो चार हजार भी नहीं? मैं आपसे सत्य कहती हूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं, झूठ क्यों बोलूँगी। धनीराम ने कुबेर दास की ओर अर्ध अविश्वास से देखकर कहा, तब तो यह मकान बेचना पड़ेगा। कुबेर दास बोले, इसके सिवा और क्या हो सकता है? नाक कटाना तो अच्छा नहीं। रामनाथ का कितना नाम था, बिरादरी के स्तंभ थे। यही इस समय एक उपाय है। बीस हजार रुपये मेरे आते हैं, सूद बट्टा लगाकर कोई पच्चीस हजार रुपये मेरे हो जाएंगे, बाकी भोज में खर्च हो गया। अगर कुछ बच रहा तो बाल बच्चों के काम आ जाएगा। आपके यहाँ कितने में बंधक पड़ा था? धनीराम ने पूछा। बीस हजार रुपये पर, रुपये सैकड़े सूद। मैंने तो कुछ कम सुना है। तो रहनुमा देख लो, कुबेरदास जी बोले, जबानी बातचीत थोड़ी है, मैं दो चार हजार हजम करके के लिए नहीं करूँगा। धनीराम बोले, नहीं नहीं, यह मैं कब कहता हूँ, वो तो, तो सुन लिया भाई पंचों की जो सलाह है कि मकान बेच दिया जाए। इतने में सुशीला का छोटा भाई संतलाल आ पहुंचा। यह अंतिम वाक्य उसके कान में पड़ गया। बोल उठा, किस लिए मकान बेच दिया जाए? बिरादरी के भोज के लिए। बिरादरी तो खा पी कर रहा लगी, इन अनाथों की रक्षा कैसे होगी? इनके भविष्य के लिए भी तो कुछ सोचना चाहिए। धनीराम ने कोप भरी आंखों से देखकर कहा, आपको इन मामलों में टांग अड़ाने को कौन कहता है, लेकिन भविष्य की चिंता करने से काम नहीं चलता।
आपका क्या बिगड़ेगा? हंसी तो हमारी होगी। संसार में मर्यादा भी तो कोई वस्तु है। मर्यादा के लिए हम प्राण तक दे देते हैं। सुशीला ने भयभीत होकर कहा, भैया की बातों का विचार न कीजिए, इनकी तो यह आदत है। मैंने आपकी बात तो टाली नहीं, आप मेरे बड़े हैं, घर का हाल आपको मालूम है। मैं अपने स्वामी की आत्मा को दुखी नहीं करना चाहती, लेकिन जब उनके बच्चे ठोकरे खाएंगे तो क्या उनकी आत्मा दुखी ना होगी? बेटी का ब्याह करना है, लड़के को पढ़ाना लिखाना है। ब्राह्मणों को खिला दीजिए, लेकिन बिरादरी करने का मुझ में सामर्थ्य नहीं है। दोनों महानुभावों को जैसे थप्पड़ लगी। इतना बड़ा अधर्म, भला ऐसी बात जबान में निकाली जाती है? पंच लोग अपने मुंह में कालिख न लगने देंगे। दुनिया विधवा पर ना हंसेगी, हंसेगी तो पंचों पर ना। सुशीला रोकर बोली, मैं अनाथ हूँ, नादान हूँ, मुझ पर क्रोध ना कीजिए। आप लोग ही मुझे छोड़ देंगे तो मेरा निर्वाह कैसे होगा? इतने में दो महाशय और आ गए, एक बहुत मोटे, दूसरे बहुत दुबले। नाम भी गुणों के अनुसार भीमचंद और दुर्बल दास। धनी राम ने संक्षेप में सारी परिस्थिति उन्हें बताई। दुर्बल दास ने सहृदयता से कहा, तो ऐसा क्यों नहीं करते कि हम लोग मिलकर कुछ रुपए दे दें? जब इसका लड़का सयाना हो जाएगा तो रुपए तो मिल ही जाएंगे, और अगर ना मिले तो एक मित्र के लिए कुछ खाली नहीं हो जाएगा हमारा खजाना। संतलाल ने प्रसन्न होकर कहा, इतनी दया आप करेंगे तो क्या पूछना। कुबेरदास त्योरी चढ़ाकर बोले, तुम तो बेसिर पैर की बात करने लगे दुर्बलदास जी। इस वक्त बाजार में किसके पास ऐसे फालतू रुपए हैं? सो तो ठीक है, बाजार में ऐसी मंदी कभी नहीं देखी। कुबेरदास अकड़ गए। वह सुशीला के मकान पर दांत लगाए हुए थे। ऐसी बातों में उनके स्वार्थ में बाधा पड़ती थी। वह अपने रुपए अब वसूल करके ही छोड़ेंगे। भीमदास ने उसे किसी तरह सचेत किया, लेकिन भोज तो देना ही पड़ेगा। उस कर्तव्य का पालन ना करना समाज में नाक कटाना था। सुशीला ने दुर्बल दास से सहृदयता का आभास देखा तो उनको उनकी और दीन नेत्रों को देखकर बोलेगी, मैं आप लोगों से बाहर नहीं हूँ। आप लोग मालिक है, जैसा उचित समझे वैसा करें। अगर तेरे पास थोड़े बहुत गहने हैं तो होंगे भाई। हाँ गहने हैं, आधे तो बीमारी में बिक गए, आधे बचे हैं। सुशीला ने सारे गहने लाकर पंचों के सामने रख दिए। यह तो मुश्किल से तीन हजार में उठेंगे। दुर्बल दास ने पोटली को हाथ में तोलकर कहा, तीन हजार के कैसे जाएंगे? मैं साढ़े तीन हजार दिला दूंगा। बोली चार हजार की है। कुबेरदास को मकान की बिक्री का प्रश्न छोड़ने का अवसर फिर मिला। चार हजार है तो क्या हुआ, बिरादरी का तो भोज या दोष तो मिटाना है। बिरादरी में कम से कम दस हजार का खर्चा है, मकान तो निकालना ही पड़ेगा। संतलाल ने ओठ चबाकर कहा, मैं कहता हूँ आप लोग क्या इतने निर्दयी हैं? आप लोगों को अनाथ बालकों पर दया नहीं आती? लेकिन संतलाल की फरियाद पर किसी का ध्यान न गया और बात ही बात में तीस हजार से बेसी मका, मकान के नहीं मिलेंगे, पच्चीस हजार तो कुबेरदास के हैं, पाँच हजार बचेंगे और चार हजार गहनों पे। किसी इस तरह नौ हजार में बड़ी किफ़ायत से ब्रह्मभोज और बिरादरी भोज दोनों निपटा दिए जाएंगे। सुशीला ने दोनों बालकों को सामने करके करबद्ध होकर कहा, पंचों मेरे बच्चों का मुंह देखिए, मेरे घर में जो कुछ है आप सब ले लीजिए, लेकिन मकान छोड़ दीजिए, मुझे कहीं ठिकाना ना मिलेगा। मैं आपके पैरों पड़ती हूँ, मकान इस समय ना बेचे। इस मूर्खता का क्या जवाब दिया जाए? पंच लोग तो खुद चाहते थे कि मकान ना बेचना पड़े, उन्हें अनाथों से कोई दुश्मनी नहीं थी, किंतु बिरादरी का भोज किस तरह किया जाता।
अगर विधवा कम से कम पाँच हज़ार रुपये का जुगाड़ कर दे तो मकान बच सकता है, पर ऐसा नहीं कर सकती तो मकान के सिवा और कोई उपाय नहीं है। कुबेर ने अंत में कहा, देख भाई, बाजार की दशा इस समय खराब है, रुपए किसी से उधार नहीं मिल सकते। बाल बच्चों के भाग में लिखा होगा तो भगवान और किसी हीले से देगा। विधवा सुशीला अब और क्या करती, पंचों से लड़कर कैसे रह सकती थी? पानी में रहकर मगर से कौन बैर कर सकता था। घर में जाने के लिए उठी तो वहीं मूर्छित होकर गिर पड़ी। अभी तक आशा संभाले हुई थी कि बच्चों का पालन पोषण में वह अपना वैधव्य भूल सकती थी, पर अब तो चारों तरफ अंधकार छा गया था। सेठ रामनाथ के मित्रों का उनके घर पर पूरा अधिकार था। मित्रों का अधिकार ना हो तो किसका हो? स्त्री कौन होती है? जब वह इतनी मोटी बात नहीं समझती कि बिरादरी करना और धूमधाम से दिल खोलकर करना लाजमी बात है, तो उससे और कुछ कहना व्यर्थ है। गहने कौन खरीदे? भीमचंद चार हजार दाम लगा चुके थे, लेकिन अब उन्हें मालूम हुआ कि उनसे भूल हुई। दुर्बलदास ने तीन हजार लगाए थे, इसलिए सौदा इन्हीं के हाथ में हुआ। इस बात पर दुर्बलदास और भीमचंद में तकरार भी होगी, लेकिन भीमचंद को मुंह की खानी पड़ी। न्याय दुर्बल के पक्ष में था। धनीराम ने कटाक्ष किया, देखो दुर्बलदास, माल तो ले जाते हो पर तीन हजार से बेसी का है, मैं नीति की हत्या ना होने दूंगा। कुबेरदास जी बोले, जी घर में हो तो कहीं बाहर तो नहीं गया, एक दिन मित्रों की दावत हो जाएगी। इस पर चारों महानुभाव हटे। इस काम से फुर्सत पाकर अब मकान का प्रश्न उठा। कुबेरदास तीस हजार देने को तैयार थे, पर कानूनी कार्यवाही करे बिना। तब उन्होंने एक दलाल बुलाया। नाटा सा आदमी था, पोपला मुंह, कोई सत्तर की अवस्था, नाम था चोखेलाल। कुबेरदास ने कहा, चोखेलाल जी, हमारी तीस साल की दोस्ती है, आदमी क्या रत्न है। देखो चोखेलाल, हमें मकान बेचना है, इसके लिए कोई अच्छा ग्राहक हो, तुम्हारी दलाली पक्की। कुबेरदास जी ने कहा, बाजार का हाल अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी हमें ही देखना पड़ेगा, रामनाथ के बाल बच्चों को टोटा ना हो। इतने में उन्होंने चोखेलाल के कान में कुछ कहा कि तीस से आगे ना जाना। चोखेलाल समझ गया और बोला, आप लोगों को मुझसे ये कहने की ज़रूरत नहीं, मैं अपना धर्म समझता हूँ। इस समय इस मकान के पच्चीस हज़ार से ज़्यादा नहीं मिलेंगे। सुविधे से तो घर ग्राहक से दस पाँच हज़ार और मिल जाएंगे, लेकिन इस समय ग्राहक मिलना मुश्किल है। तो पच्चीस हज़ार करा दूँ, कर दूँ, चालीस तो मैं बाद में होता तो करवा भी देता। जब तीस हज़ार में ही देना है तो कुबेरदास जी को ही दे देते हैं, इतना सस्ता माल दूसरों को क्यों दे। आप सब लोग की राय हो तो ऐसा ही होगा। धनीराम ने हाँ में हाँ मिलाई। भीमचंद मन ऐटकर रह गई। यह सौदा पक्का हो गया और वकील ने बेनामा लिख दिया। तुरंत रजिस्ट्री भी हो गई। सुशीला के सामने बेनामा लगाया गया। सजल नेत्रों से उसने उस पर हस्ताक्षर कर दिए। में फिर रुक्का हुआ और तीन चार दिन पंचों ने भोज की तैयारी में बिताए। घी धनीराम जी की आड़त से आया, मैदा चीनी की आड़त भी उन्हीं की थी। और पांचवें दिन प्रातःकाल ब्रह्म भोज हुआ। संध्या समय बिरादरी का ज्योनार। सुशीला के द्वारे पर बग्घियों और मोटरों की कतारें खड़ी थी।
भीतर मेहमानों की पंगतें थी। आंगन, बैठक, दालान, बरौठा, ऊपर की छत, नीचे ऊपर सब मेहमानों से भरा हुआ था। लोग भोजन करते और पंचों को सराहते थे। खर्च तो सभी करते हैं, पर इंतजाम का सलीका चाहिए। ऐसे स्वादिष्ट पदार्थ बहुत कम खाने में आते हैं। सेठ चंपाराम के भोज के बाद आज रामनाथ जी का भोज ऐसा हुआ है। इमरतियाँ कितनी कुरकुरी हैं, मेवों रसगुल्लों में मेवे से भरे हुए हैं, सारा श्रेय पंचों को जाता है। धनी राम ने नम्रता से कहा, भाइयों की दया है, रामनाथ से भाईचारे कथा ने अगर हम लोग उनका ना करते तो कौन करता। मेहमान लोग बखान कर कर माल उड़ा रहे थे और उधर कोठरी में बैठी हुई सुशीला सोच रही थी कि संसार कैसे स्वार्थी लोग हैं। सारा संसार स्वार्थ है, सब पेटों पर हाथ फेर फेर कर भोजन कर रहे हैं, कोई उतना भी नहीं पूछता कि अनाथों के लिए कुछ बचा है या नहीं। एक महीना गुजर गया। सुशीला को एक एक पैसे की तंगी हो रही थी। नगद था नहीं, गहने निकल गए। जो थोड़े बर्तन बच रहे थे, छोटे छोटे बहुत से बिल चुकाने थे, कुछ डॉक्टर के, कुछ दर्जी बनिए के। सुशीला को यह रकम घर का बचा कुचा सामान बेचकर चुकानी पड़ी और महीना पूरा होते होते उसके पास कुछ भी ना रहा। बेचारा संतलाल एक दुकान पर मुनीम था, कभी कभी आकर एक आध रुपये हाथ में रख जाता था। इधर खर्च का खर्च का हाथ फैला हुआ था। लड़के अवस्था को समझते थे, माँ को ना छेड़ते थे, पर मकान के सामने कोई खोचे वाला निकल जाता तो वे दूसरे लड़कों को फलियां मिठाई खाते देखते तो उनके मुंह में पानी भर आता था। ऐसी ललचाई हुई आंखों से ताकते की दया आती। वही बच्चे जो थोड़े दिन पहले मेवे मिठाई की और ताकते ना थे, अब एक एक बच्चे को एक एक पैसे की चीज़ को तरसते थे। सज्जन भी उन्हें जिन्होंने बिरादरी का बोझ करवाया था, अब घर के सामने से निकल जाते पर कोई झांकता ना था। शाम हो गई। सुशीला चूल्हा जलाए रोटियां सेक रही थी और दोनों बालक चूल्हों के पास रोटियों को क्षुधित नेत्रों से देख रहे थे। चूल्हे के दूसरे एले पर दाल थी। दाल के पकने का इंतजार था। लड़की ग्यारह साल की थी, लड़का आठ साल का। लड़का अधीर हो, लड़का मोहन अधीर होकर बोला, अम्मा मुझे रूखी रोटियां ही दे दे, बड़ी भूख लगी है। अभी दाल कच्ची है भैया, मेरे पास एक पैसा है माँ, मैं उसके लिए दही लाती हूँ। तेरे पास पैसा कहाँ से आया? मुझे कल अपनी गुड़िया की पिटारी में मिल गया था, रेवती बोली। सुशीला बोली, लेकिन जल्दी आई हो। रेवती दौड़कर बाहर गई और एक पत्ते में जरा सा दही ले आई। माँ ने रोटी सेक कर दी, दही से लड़का खाने लगा। उसी वक्त दो आदमियों ने आवाज़ दी। रेवती ने बाहर जाकर पूछा, सेठ कुबेरदास के आदमी थे, मकान खाली कराने आए थे। क्रोध से सुशीला की आंखें लाल हो गई। बरौठे में आकर बोली, अभी मेरे पति को एक महीना भी नहीं हुआ गए हुए और मकान खाली कराने की धुन सवार हो गई। मेरा पचास हजार का घर तीस हजार में ले लिया, पाँच हजार सूद के उड़ाए, फिर भी तस्कीन ना हुई। कह दो मैं अभी खाली नहीं करूंगी। मुनीम ने नम्रता से कहा, बाई जी मेरा क्या अख्तियार है, मैं तो केवल संदेशिया हूँ।
सुशीला भी, भी समझ गई, हाँ ठीक ही तो कहता है, गाय हत्या के बल कै दिन गेंद चरेगी। नरम होकर बोली, सेठ जी से कहो मुझे दस पाँच दिन की तो मोहलत दे दे। ले, लेकिन नहीं, कुछ मत कहो। क्यों दस पाँच दिन के लिए क्या क्यों एहसान लूँ? मेरे भाग्य में जब इस घर में रहना ही नहीं बना तो निकलना तो मैं निकल ही क्यों ना जाऊँ। मुनीम ने पूछा तो कल? सुशीला बोली, कल का झगड़ा क्या रखूं मुनीम जी, आप जाइए ताला लाकर डाल दीजिए। ये कहते हुए सुशीला अंदर गई, बच्चों को भोजन कराया, एक रोटी आप किसी तरह निकली, बर्तन धोए, फिर एक रुक्का मंगवाया और अपना सामान लादा और भारी हृदय से घर से विदा ली। जिस वक्त यह घर बनवाया था, मन में कितनी उमंगें थी कि इसके प्रवेश में कई हजार ब्राह्मणों का बोझ हुआ था और सुशीला ने इतनी दौड़ धूप की थी कि एक महीने बीमार रही थी, इस घर से जुड़ी हुई थी।
मरने वालों की स्मृतियाँ।
घर से बाहर निकलकर उसने रात एक पड़ोसी के यहाँ काटी और दूसरे दिन दस रुपये महावर पर एक गली के एक कोने में दूसरा मकान लिया। इस नए मकान में आकर के अनाथों ने किसी तरह दिन काटे। यह समझने वाले समझ सकते हैं, भला हो बेचारे संतलाल का जो दस पाँच रुपए से कभी मदद कर दिया करता था। अगर सुशीला दरिद्र होती तो घर की पिसाई, सफाई, कपड़े सीती या किसी के घर में टहल कर लेती, पर जिन कामों को बिरादरी नीचा समझती है उनका सहारा कैसे लेती? नहीं तो लोग कहेंगी कि ये सेठ रामनाथ की स्त्री है। नाम की तो लाज रखनी ही पड़ेगी। समाज के चक्रव्यूह ने किसी तरह तो छुटकारा नहीं होता। लड़की के दो एक गहने बच रहे थे, अब वह भी बिक गए। जहाँ रोटियों का ठिकाना ही नहीं तो घर का किराया कहाँ से आता। सेठ जी ने तीन महीने तक तो धीरज रखा, तीस रुपये का मामला छोड़ नहीं सकते थे। आखिरकार एक दिन आंखें लाल लाल किए आकर बोले, अगर तू किराया नहीं दे सकती तो घर खाली कर दे, मैंने पूरी बिरादरी का ठेका तो नहीं ले रखा। सुशीला बोली, सेठ जी मेरे पास रुपए होते तो पहले आपका किराया देती, बाद में पानी पीती, पर मेरे पास अभी एकदम पैसे नहीं हैं और मैं अभी बाल बच्चों के पर को कहाँ लेकर जाऊँ। तू कहीं भी जा, मैं बहुत सुन चुका हूँ। बिरादरी के नाम पर तो तीन महीने रहने दिया, अब और नहीं कर सकता। इसी समय रेवती सामने आकर के खड़ी हो गई। सेठ जी ने उसे सिर से पांव तक देखा और तब बोले, अच्छा यह लड़की सयानी हो गई, कहीं इसकी सगाई की कि नहीं? रेवती तुरंत भाग गई। सुशीला ने इन शब्दों में आत्मीयता की झलक पाई तो बोली कि नहीं सेठ जी, बातचीत तो नहीं की, घर का किराया तक तो अदा नहीं कर सकती, सगाई क्या करूंगी, फिर यह अभी छोटी भी है। सेठ जी ने तुरंत शस्त्रों का आधार दिया कि कन्याओं का विवाह यही की यही अवस्था है। तब सुशीला बोली, ठीक है, अगर आपकी निगाह में कोई अच्छा वर हो तो बताइएगा, जहाँ लेन देन कुछ ना हो।
झाबरमल बोले, लेन देन का कोई झगड़ा नहीं है भाई जी, ऐसा घर है कि लड़की आजीवन सुखी रहेगी, लड़का भी इसके साथ रह सकता है। कुल का सच्चा हर तरह से संपन्न परिवार है, दोहाजू वर है। उम्र अच्छी होनी चाहिए, दोहाजू होने से क्या होता है? सुशीला बोली, उम्र भी कुछ ज़्यादा नहीं है, अभी चालीसवां ही चल रहा है उसका। हष्ट पुष्ट है, मर्द की उम्र उसकी भोजन से है। बस यह समझ लो कि तुम्हारे परिवार का उद्धार हो जाएगा। सुशीला ने अनिच्छा से कहा, अच्छा मैं सोचकर जवाब दूंगी, एक बार मुझे दिखा देना। दिखाने की बात नहीं है भाई, मैं तो तेरे सामने ही खड़ा हूँ। सुशीला ने घृणापूर्ण नेत्रों से उसकी ओर देखा। पचास साल के बुढ़े की यह हवस छाती का मांस लटक कर नाभि तक आ पहुंचा और अभी इसे ग्यारह साल की लड़की से विवाह करने की धुन सवार है। ऐसे से विवाह करना से अच्छा है कि मैं अपनी बेटी को आजीवन कुंवारी रखूं, पर ऐसे मृतक से विवाह करके उसका जीवन तो नष्ट ना करूंगी। सुशीला बोली, आपकी इस कृपा के लिए धन्यवाद देती हूँ सेठ जी, पर मैं कन्या का विवाह आपसे नहीं कर सकती। तो तू क्या समझती है तेरी कन्या के लिए कि बिरादरी में कोई कुमार में बैठा है? अरे मेरी लड़की कुंवारी रहेगी और रामनाथ जी के नाम को कलंकित करेगी। तुम्हें ऐसी बात करते लाज नहीं आती सेठ जी? नाम के लिए घर खोया, संपत्ति खोई, अब क्या कन्या को पानी में डुबो दूं? तो मेरा किराया दे दे, अभी मेरे पास रुपए नहीं हैं। झाबरमल ने भीतर घुसकर गृहस्थ की एक एक वस्तु निकालकर गली में फेंक दी। घड़ा फूट गया, मटके फूट गए, संदूक के कपड़े बिखर गए और सुशीला तटस्थ खड़ी अपने अधीन की यह क्रूर क्रिया देखती रही। घर को यूं विध्वंस कर झाबरमल ने घर में ताला डाल दिया और अदालत से रुपए वसूल करने की धमकी देकर चले गए। उसी मकान से मिली हुई एक साग भाजी बेचने वाली खटकिन की दुकान थी। वृद्धा अकेली रहती थी। बाहर से आग, भीतर से पानी। झाबरमल को सैकड़ों सुनाई और सुशीला की एक एक चीज उठाकर अपने घर ले आई और बोली, मेरे घर रहो बहू, मुरोवत में आई नहीं तो उसकी मुंह चुकाड़ लेती। मौत सिर पर नाच रही है, आगे नाथ ना पीछे पगा और धन के पीछे मरा जाता है, छाती पे लाद कर ले जाएगा। चलो मेरे साथ घर में रहो, यहाँ किसी बात का डर नहीं, बस मैं अकेली रहती हूँ, मुझे एक टुकड़ा दे देना बस। सुशीला ने डरते डरते कहा, माता मेरे पास सेर भर आटे के सिवा और कुछ नहीं है, मैं तुम्हें तुम्हें किराया कहाँ से दूंगी? बुढ़िया बोली, मैं झाबर नहीं, झाबरमल या कुबेरदास नहीं हूँ बाई, मैं समझती हूँ, जिंदगी में सुख भी देखे हैं दुख भी देखे हैं। तुम्ही से चार पैसे कमाकर पेट पालती हूँ। तुम्हें उस दिन भी देखा जब तुम महल में रहती थी और आज भी देख रही हूँ। इस सांत्वना से भरे हुए सरल शब्दों ने सुशीला के हृदय का बोझ हल्का कर दिया। ऐ सच्ची सज्जनता भी दरिद्रतों और नीचों के पास होती है, यह उसका दूसरा रूप था। इस खटकिन के साथ रहते हुए सुशीला को छः महीने हो गए थे। सुशीला का उससे दिन पे दिन स्नेह बढ़ता जाता था। वह जो कुछ पाती लाकर सुशीला के हाथ में रख देती। दोनों बालक उसकी दो आंखें थे। मजाल ना थी कि पड़ोस का कोई आदमी उन्हें कड़ी से देख लेता। बुढ़िया सर पे दुनिया सर पर उठा लेती।
संतलाल भी हर महीने कुछ ना कुछ दे दिया करता था। इसी से दाल रोटी चल रही थी। कार्तिक का महीना था, ज्वर का प्रकोप हो रहा था। एक दिन मोहन खेलता कूदता बीमार पड़ गया। तीन दिन तक अचेत पड़ा रहा। ज्वर इतने ज़ोर था कि पास में खड़े रहने से भी लपट सी निकलती थी। बुढ़िया ओझे सयाने सबके पास दौड़ती थी, पर ज्वर उतरने का नाम ना ले रहा था। सुशीला को बहता कि टाइफाइड ना हो गया हो, इससे उसके प्राण सूख रहे थे। चौथे दिन रेवती से उसने कहा, बेटी, जब पंच का घर देखा, जाकर उनसे कह, भैया बीमार पड़े हैं, कोई डॉक्टर भेज दे। रेवती को कहने भर की देरी थी, दौड़ती हुई सेठ कुबेरदास के यहाँ गई। कुबेरदास बोले, डॉक्टर की फ़ीस सोलह रुपये है, तेरी माँ दे पाएगी? रेवती ने कहा, अम्मा के पास कहाँ रुपए हैं? तो फिर किस मुँह से डॉक्टर को बुलाती है? जा अपने मामा को कह, जाकर के किसी खैराती अस्पताल में डाल दे। रेवती माँ के पास लौटी, उसने जो कुछ सुना, वह कह न सकी और बोली पंच ने, पंच कहीं गए हुए हैं, वह ना मिले। तो मुनीम जी से क्यों नहीं कहा? यहाँ क्या मिठाई खाई जाती थी जो दौड़ी चली आई? इसी वक्त संतलाल एक वैद्य को लेकर आ पहुँचा। वैद्य भी आ, एक दिन आकर दूसरे दिन ना लौटे। सेवा समिति के डॉक्टर भी दो दिन बड़ी मिन्नतों से आए, फिर उन्हें अवकाश ना रहा। मोहन की दशा दिनों दिन बिगड़ती जाती थी। महीना बीत गया, पर ज्वर ऐसा चढ़ा कि एक क्षण के लिए भी ना उतरा। उसका चेहरा इतना सूख गया कि देखकर दया आती थी। कुछ ना बोलता, यहाँ तक कि करवट भी खुद से ना बदल सकता था। संतलाल काम से छुट्टी पाता तो देखने के लिए आ जाता था। एक दिन संध्या समय उसके हाथ ठंडे हो गए तो माता के प्राण पहले ही सूखे थे, यह हाल देखकर और रोने पीटने लगी। रोती हुई उसने मोहन की खाट के साथ फेरे बाँध करके भगवान से बोली, भगवान, अगर यही मेरे जन्म की कमाई है, अपना सर्वस्व खोपर खोकर भी मैं बालक को छाती से लगाए संतुष्ट थी, लेकिन अब यह चोट ना सही जाएगी। तुम इसे अच्छा कर दो, इसके बदले मुझे उठा लो, बस यही दया चाहती हूँ दया मैं। संसार के रहस्य को कौन समझ सकता है? सुशीला का उसी रात से ज्वर आ गया और उसी दिन मोहन का ज्वर उतर गया। बच्चे की सेवा करने से आधी तो यूँ ही रह गई थी, इस बीमारी ने ऐसा पकड़ा कि फिर ना छोड़ा। मालूम नहीं देवता बैठे सुन रहे थे कि उसकी याचना अक्षरश सत्य हो गई और पंद्रहवें दिन वो लगी और इसके बाद सुशीला की भी मृत्यु हो गई। इस घटना को तीन साल हो गए। मोहन और रेवती दोनों उसी वृद्धा के पास रहते थे। बुढ़िया माँ तो थी नहीं, लेकिन माँ से बढ़कर थी। रोज मोहन को रात की रोटियाँ खिलाकर गुरुजी की पाठशाला पहुंचाती और छुट्टी के समय जाकर ले आती। रेवती का अब चौदहवां साल था। घर का सारा काम पीसना, कूटना, चौका, बर्तन, झाड़ू, बुहारू सब करती। बुढ़िया सौदा बेचने चली जाती तो वह दुकान पर भी आ बैठती थी। एक दिन बड़े पंच कुबेर दास ने उसे बुला भेजा और बोले, तुझे दुकान पर बैठते शर्म नहीं आती? सारी बिरादरी की नाक कटा रही है, कल से दुकान पर ना बैठना। तेरे पानी ग्रहण के लिए झाबरमल को पक्का कर लिया है।
सेठानी ने भी समर्थन किया, बेटा, बेटी, अब तू सयानी होगी, अब तेरा इस तरह बैठना अच्छा नहीं लगता। सेठ झाबरमल तो राजी ही ना होते थे, हमने बहुत कह सुनकर उनको राजी करा लिया। तेरा छोटा भाई भी है, उसे भी कोई दुकान दिला देंगे। उससे क्या पूछूं, हम बिरादरी के पंच हैं और हमें यह अधिकार है कि तेरा कल्याण देखें और बिरादरी का कल्याण देखें। यह कहते हुए उसने बीस रुपए का नोट रेवती की ओर फेंक दिया कि यह खर्च वर्च के लिए काम आएगा। रेवती ने उठाकर वही पुर्जे पुर्जे कर डाले नोट के और तमतमाए मुख से बोली, बिरादरी ने तब हम लोगों की बात ना पूछी थी जब हम रोटियों के मोहताज थे। मेरी माता मर गई, कोई झांकने नहीं आया, भाई भी मर पड़ा, किसी ने खबर तक न, ना ली। ऐसी बिरादरी की मुझे परवाह नहीं। रेवती चली गई तो झाबरमल कोटरी से निकल आए, चेहरा उदास था। लड़की बड़ी घमंडी ना, आग का पानी मर गया, बीस रुपए तो ऐसे खराब किए कि जुड़ भी ना सकते थे। कुबेरदास बोला, घबराओ नहीं, मैं अदालत से ठीक करूंगा, जाती कहाँ है। बिरादरी के बड़े पंच की बात कहीं मिथ्या हो सकती है? रेवती नाबालिग थी, माता पिता थे नहीं, ऐसी दशा में पंचों का उस पर पूरा अधिकार था। बिरादरी के दबाव में वह नहीं रहना चाहती है, ना चाहे। कानून बिरादरी के अधिकार की उपेक्षा तो कर नहीं सकता। संत लाल ने माजरा सुना और दांत पीसकर बोले, ना जाने किस इस बिरादरी का भगवान का कब अंत करेंगे। क्या बिरादरी मुझे जबरदस्ती अपने अधिकार में ले सकती है? रेवती ने पूछा। हाँ बेटी, धनिकों के हाथ में तो कानून भी है। मैं कह दूंगी मैं उनके पास ना रहना चाहती तो तेरे कहने से क्या होगा बेटा, तेरे भाग्य में यही लिखा था तो किसका बस है। मैं जाता हूँ बड़े पंच के पास, कुछ बोल के देखता हूँ। नहीं मामा जी, अब तुम कहीं ना जाओ, जब मेरे भाग्य में यही लिखा है, जो होगा वही देखा जाएगा। रात तो रेवती ने घर में काटी, बार बार निद्रा मग्न भाई को गले लगाती। यह अनाथ अकेला कैसे रहेगा, यह सोचकर उसका मन कातर हो जाता, पर झाबरमल की सूरत याद करके उसका संकल्प दृढ़ हो जाता। प्रातःकाल रेवती गंगा स्नान करने गई। इधर कई महीनों से उसका नित्य का नियम था। आज जरा अंधेरा था, पर कोई संदेह की बात ना थी। संदेह तो तब होता जब आठ बज गए और वह लौटकर ना आई। तीसरे पहर सारी बिरादरी में खबर फैल गई कि सेठ रामनाथ की कन्या गंगा में डूब गई, उसकी लाश पाई गई। कुबेरदास ने कहा, चलो अच्छा हुआ, बिरादरी की बदनामी तो ना होगी। झाबरमल ने दुखी मन से कहा, अब मेरे लिए कोई दूसरा उपाय कीजिए कुबेरदास जी। और उधर मोहन सिर पीट पीट कर रो रहा था। बुढ़िया उसे गोद में लिए समझा रही थी, बेटा उस देवी के लिए क्यों रहते हो, जिंदगी में उसने दुख ही दुख देखे, अब वह अपनी माँ की गोद में आराम कर रही है।